तो गाइज अभी बाणी रेडी होगी है थाली लेके यह रिखिये इसकी ठाली इसमें कितनी तरह के इसने राख़ी सारी बाढ देनीए कम तो अभी धाले लगारी आप अपपाजी को तो आज आए Rakshabandhan का देन गार्ज हमारी सारी फ्यामली की तिरफ से आप सब को हैपम येकम भी तैयार होके बैठा देखिये। यह और हमी तो अभी ibe da our Bien Doctor करारे भारे अभी तो आज मनना भी डाल के बैठा यह हो तो अभी का सीन यह है कंआ यह के रुची के पापा के घर पे उसके बाद मेरी डीदी कर घर भी जाना है मेरे मामा जी के घर भी जाना है आगा व्लॉक काफी इंक्रस्टिक होगा आप लोग को एंद तक देखना वह गईज अब हम आचुके एन менिर के यहां से पहले मठियाइ ले लेते हैं क्या लेना क्या है देख लो काफी समय लगी यहां तो हर तरहां की चीज लगी है जब समय में अभी जब हैं घर को है तो गाइस अभी तो लेखने हैं यह सब्सक्राइब Kollegen कोई भी अच्छे लग रहे हैं बड़िया लगे हैं तो अभी हम आ गए हैं रुच्छी की मौम के घर पर यह यहां पर रख देते हैं तो गाइज अभी बानी रैडी होगी है थाली लेकर यह देखिए इसकी थाली इसमें कितनी तरह कि इसने राखिए सारी बांदेनी एकम को अब यह देखिए बैटा हुआ एकम तयार हो गया है या या वी बानी टिका लगाने जारी एकम तेक नहीं राट लगवा दिधी लगवा ले वाइन तू त्री लग लगा दें लगा ले लगा ले लगा ले वह लगवा तने पख़़ना पढ़ेगा इसको ए लग गया लगय लगया उसने उतार ही दिये चावल यह गिफ्ट लेकर मैठा हुआ है यह दीदी को देना है यह लिखा हुआ है मननत वसीन उस पर आदे दे लगा दिया ना इसको एक पगड़ के बंदो आना पड़ेगा पगड़ ले उसके आद को जो बस लगारें तो हाँ तो बंद लगा दिया न ह two लगा दियो न उम्धिक रश्य जमान ने समय पापा गोड़ेशं अब तो यहां से पूरी टेम मैंने अपनी एक्टिवा पर लट लिए है तो अभी हम निकलेंगे क्यूंकि काफी लेट हो गया देड़ बजगे हमको तो है गाइज अभी हम पहुंच गए यहां से हमको जाना पको वाल रोड मेरी दीदी के घर पर तो यह रोड देखे कितने शांद बना रखें इन्होंने एक दमचेप सब डाला हुआ इस पर तो मेरे राइट साइड आप देख सकते हैं रॉयल इस्टा यह देखे कतना बड़ी है बना रोयल इस्टा क्या है रेमंड का शोरूम है यह कैसा शोरूम बनाया है यह तो महल ही लग रहा पूरा है अभी मैं चैनल को सब्सक्राइब करते हो क्योंकि इसका भी एक व्लॉग चैनल है रिदा मन व्लॉग तो आपको लिंक में डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा तो उसको भी आप सब्सक्राइब जूरूर करना तो अभी दीदी से और अपनी बांची से भी मिलवाता हूं आपको तो यह भी बड़ा सेलफी स्टिक उतर लेपटाउप पड़ा है यह लॉबी हे मारी कि दख्ये अबो सब्सक्राइब दीदी बना रहे हैं उथ्याला ओप यह पुली सोल्स फैना और जो तो क्या कर दी साथ में help कर वारी है चलो यह तो बड़ी आजी help भी कर वानी चाहिए तो अभी बनी है कुछ है एक पुली बन गी है गाइस दूसरी रखी हुई है तो गाइस दूसरा रूम में आगे आप पिछे देख सकते हैं मिरर विर लगाए और यह इनका पार्लर भी है न सारा गुमां के आपको इधर भी बहुत बड़ी लगए है यह मिरर के ओपर यह मेरे को बहुत बड़ी है यह लग रही है नफ अरुची को भी लगई हुई आ जै जब बेद्शी आजा फटा पड़ अ कुसकी भी बलेट परी यह देखे है और इकम सोहा हुआ पिछे तो गा तो आप करो आपके लिए पिया देखिए यह भोग है खुला पयार लेकर लेकिए तो गाहिस ऑभी हम बनवाने लगए राखी राइश बनवाने घृ राइश यह देखिए राखे लेके हमें लिए बड़ी सुन्दर लग रही है न बहुत बड़ीया राखिए है वाजी वाग, च्याओं अभी धागा भी बनवा लेंगे एक यह देखिए हाथ कुमा अपना, हाथ कुमा च्यालो, धागा भी बन लेंगे अभी तो यह रिखिये गाइस फाइली दोनों राखी मेरे टाइम कितना हो गया सबा तीन बजगें दोबहर के तो हमारे टाइम की कोई दिक्कत नहीं होती जब मर्जी बांदो हमको ऐसा नहीं के सुवे सुवे बांदनी है पूरे दिन में जब मर्जी बांद लो यह कि चार-वाज बढ़िया है तो अभी दिदी को देना है गिफ्ट अब मैंने इनको बोला है कि आप गैस कर लो क्या गिफ्ट है मैंने इनको यह भी बता दिया है कि वह हर बंदे का फेवरेट है तो गाइज अभी मनत पांदने लगी है चारू को राखी अरीदमन को वैसे हम इसको घर में चारू बोलते हैं मेरा बांजा है यह यह देखिए यह मम्मी है क्या करती है से डख ले सिर्थ तो इससे ने डखना के तूने डखना चल कोई बात नहीं होती तो गाइस अभी मानने लगी है मनत राखी यह देखो टाटा इतनी बड़ी चुनी है यह तो चुनी बहुत थोड़ा सा ले ले चल कोई बात ने तो वह बना रहा है साथ में बाननी आती कि है वी आप व्लॉगर फैमिली सारे हैं यह भी बना रहा है व्लॉग और मैं भी बना रहा हूं दो जन कठे हो गए हैं वाव चारू दिखाज़रा बहुत अच्छी है घुए बूक्त है इस में दो कंठाब सक्षार करे मां तो यहीं लेकर आया दीरी के लिए देखेये स्पेशल गिफ्ट ये वाला है उप्त अब एक बैठा हूआ वह रहा है वह जानी तो गाइस अभी मेरी को का देक की एक देखे इसके लिए तेरी तो आज मोजे लगी हुए है पैसे निकाल दीदी को पैसे भी देने आप पैसे को देगा भई बैठा इदर राखियें बंदवाए जा रहा है सबसे तीन राखिये पैसे बंदवाए यह दिदी ने बांद दी राखी वाखी बतालिया यह दिखिए तो अभी सबसे वह एक चीज नहीं लाएं है आपके आपको दिखाता हूं उसको बोलता है पैसा ग्राइब में पैसा गाय समझतर चल्ए अभी इनको यह पैसे पकड़ा देते हैं इनकी जितनी मर्जियों भी यह निकाल लेंगे यह कितने में पता इनको पकड़ा देते हैं यह पीछे से क्या इशारे कर रहे हैं तो यह देखिए यह 55-500 के नोट है आपको धिखा रहता हूं इदर यह देखिए 55-500 के भी है 200 बीके और इनको पकड़ा देंगे इनको अच्छा लगे गा वो रख लेंगे आपका कुछ नहीं बोलते हैं त इतने पैसे दर सभी दे दिए अब इन्होंने जितने रखने रख लीजिए और इसको भी देने इसने भी राखी बांद दिए ना एक हमको तुभी ले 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 बीच में से निकास मनत की भुवा ने उसको गिफ्ट दे दिया यह देखिए दिखा मनत वह बहुत सुंदर है य क्या बोलते हैं इसको ब्रैसलेट है देखिए मनत का ब्रैसलेट इसकी भुवा जी ने दे दिया थैंक्यू बोला भुवा वो तो गाइस फाइनली इनको हम जो रसम के हिसाब से पैसे देने होते हैं वो दे देते हैं इनको गिफ्ट भी दे दिया और इनको पैसे भी देने ह इन्होंने खुद से नहीं उठाए पैसे मैंने इनको 3000 के करीब पकड़ा दिये थे बोलते हम नहीं लेंगे ऐसा नहीं होता क्योंकि कम निकालने पड़ते तब अब गोलते तो यह दें तो रख लेते तब भी पकड़ाया था तो रख लो तो मेरी है अच्छा फिर वापस क्यो हुआ है ये लो जी है आपको दिखा देते हैं ये देखें कितने हैं बता दो आप मैंने उने हैं 12 जारह सो ये घूंफिर के मम्मी के पास आने कोई बात नहीं तो ये नहीं है यह कहा दो मिचा ए मिरको में इसे यह दे्ट तो अभी मेरे को यह सबसे पहले यह इसमें यह वाली बांदी है और यह की तरह कि यह दोनों है तो सेम इसकी मम्मी ने जोंसी बांदी है उसके साथ मली इसने बांदी है और यह बैठा हुआ है तो चले गाइज अभी निकल रहे हैं मामा जी के घर पे और मेरे दीदी बांदरे मामा जी को रखी और यह बैटा हुआ है रिपजीत यह मुच्छों को तांग चाहरा कि के अवह मुच्छों के तभा यह देरा भी यह तो बांदी मामा जी और मेरे मामा जी भी बैठें वह सामने आपने नमपादी अब मामा जी को उन्होंने मैं में बाण दी है हमारे आने से पहले बांद दिये यह देखिए एक चौकलेट के डबे लेके हैं केड़ बरी के ये देखिए वाव भीबा खाने केड़ लेले जो आज तो कुछ मिठा हो जाए बाद में खाएगा जी यह तो वाइज अभी मेरे मामा जी के लड़के को मेरी सिस्टर भी बांदेंगी यह बांदेंगी यह बांदेंगी यहां सबसे पैसे पैसे करेंगे कितने हैं तू भी देगीन तू भी बांदे कि 11 सो इसको बीदो जी दोनों को वाइब ये देखिए बोलगसी ल traumatिये से Danny तो अच्छ ने ग्याराव सो तो देना पढ़ेगा निपी बात सुन ले में आपे दिया रहाव सो से कम नहीं नहीं इससे ग्यारां सोटें लेंगे हम तो मामी जी लेके आगे हैं लिमका यह तो गाइस अब तो उदर चारू भी आके लेट गया है तो यह बढ़िया कर दिया ना पहले यहां सोफे लगे हुए थे दवान लगा था पहले अब इन्होंने बैड नहीं लिया है बहुत बढ़िया आई है काफी अच्छा बैड़ा पीछे से कितना सुन्दर है ना तो बाकी सब जने उदर पाझाने ने बनाटु पर हुए है यह रूम में यह बैठा हुए यह खड़ा हो या फट तो अभी सब जाने बैठे हुए है गपे शपडर रहे हैं यह दिखिए सब यहाँ मेरी सारह सारी सारी बैठी मेरे तिम दिखाने दे यह लिकी वेट आ दयाता रहा बस तब से एक हर रहा है का मैं म जल्याकश है रात के 18.30 हो गए है और अब हम जा रहे हैं अपने घर पर डेडी जी भी अपने घर पर जा रहे हैं तो मामी जी भी बैठे हैं सब जन्सक्त जन्य को बारी है कर दो बई कесनग चल रुची चलें तैयारी होगी पूरी चलो बानी चल फिर चलें घर को काफी लेट हो गए तो गाइज अभी का सींज यह अभी हम जा रहे हैं अपने घर पर यह देखिए पुल के नीचे कितना बढ़िया इन्होंने 15 अगस का बनाया हुआ तिरंगे के रंग बनाया हुए द इतना सुंदर है ना ब्यूटिफल बनाया हुआ है बहुत ब्यूटिफल बनाया हुआ है नहीं तो गाइस अभी का सीन यह है फाइनली हम अपने घर पे पहुंच गए और आपके बच चुके हैं नो बच के 20 मिनट हो गए हैं तो अभी बहुत जादा थके हुए बुरा हाल ह आपको पता है सुबह हम निकले हुए हैं पहले पहले इसके ममी के घर पे गए उसके बाद डीदी के घर पे गए वहां से फिर मामी के घर पे गए तो अभी हम अपने घर में पहुंचे हैं ठक बहुत गया है तो अभी नायद होएंगे और रेस्ट करेंगे इस व्लॉग को यहीं पर एंडिंग करेंगे आई होप आपको अच्छा लगा हूँ अगर अच्छा लगा तो मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें तब तक के लिए आप सब को बाई बाई